हाय एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे and welcome to my new vlog. Morning का टाइम हो रहा था और यहाँ पे मॉर्निंग में ही आज मैं नहा करके आ गई थी, क्योंकि लास्ट vlog में मैंने शेयर करा था कि मैंने नीम और अच्छे से ऑयल वॉयल उसके अंदर डाल करके जो हेड मसाज करी थी, उससे मेरे को पूरी रात भर इतनी ज़्यादा ईचिंग थी, इतनी ज़्यादा ईचिंग थी कि मेरे को मॉर्निंग में ही नहाना पड़ा। और मॉर्निंग में यहाँ पे मैं आज बनाने वाली थी aalu k parathe, क्योंकि बेटू आज बोल करके गई थी, उसकी फरमाइश थी कि आज मम्मा मेरे टिफ़िन में जो है वो aalu k parathe बनाना, आलू aalu k parathe भेजना मतलब। तो फिर उसी की प्रिपरेशन मैं करी थी। आलू मैंने बॉयल होने के लिए रखे थे और यहाँ पे मैं छीलने के लिए आ गई थी। और हेयर वॉश मैं जब तक नहीं करके आई ना, मतलब मेरे को तो बिल्कुल रात ही नहीं काटे जा रही थी। वैसे तो हेयर वॉश मैंने मॉर्निंग में पानी से हेयर निकाले थे, उसके बाद मैं इवनिंग में भी रात के टाइम मतलब एक बार अपना किचन वगैरह समेट करके नहा करके सोती हूँ, क्योंकि फिर ना मतलब मेरे को नींद नहीं आती अगर अच्छे से रात को नहा करके ना सो। तो मैं नहा करके आई थी तब भी मैंने हेयर्स को ना अच्छे से मतलब पानी से निकाला था। मेरे को लगा कि ठीक है जो एक्स्ट्रा ऑयल बचा हुआ होगा ना वो निकल जाएगा, बट उसके बाद भी जब बाल सूखे, लेट नहा नहाई थी क्योंकि साढ़े दस दस बज ही जाते हैं किचन वगैरह समेटने में, कभी कभी ग्यारह भी बज जाते हैं, वो डिपेंड करता है अगर मनीष कहीं बाहर गए हुए हो तो लेट और भी ज़्यादा हो जाता है, क्योंकि जब तक वो आके खाना नहीं खाएंगे तो फिर थोड़े बहुत बर्तन भी रह जाते हैं। तो जब तक सारा किचन एकदम मतलब एक चम्मच भी पड़ा हुआ हो ना तो मेरे को लगता है कि यार सुबह के लिए काम फैला हुआ है अभी। तो कई बार वो भी डिपेंड करता है कि कहीं अगर गए हैं लेट होएगा तो उसकी वजह से थोड़ा लेट हो जाता है, अदरवाइज़ यही रूटीन होता है। तो मैं नहा करके सुबह सुबह आ गई थी और यहाँ आलू के पराठों की तैयारी मैंने कर दी थी। आलू जो थे वो छील दिए थे और अनियंस वगैरह जो चॉप करने थे वो भी मैंने इसके अंदर कट कर दिए थे। बाकी इसके अंदर जो ड्राई मसाले मैं डालती हूँ ना वो इसमें मैं ऐड कर रही थी। ये डाले थे थोड़े से ऑनियंस और ये थे गार्लिक थोड़ा क्रश करा हुआ था, थोड़ी सी हींग, थोड़ी सी अजवाइन, नमक, हल्दी और साथ में थोड़ा सा किचन किंग मसाला डाला था। और भी बहुत सारी चीज़ें डल सकती हैं, जैसे धनिया वगैरह डाल के बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, बट आजकल धनिया आनी ही बंद हो गई है। आप पूछती हूँ सारे सब्जी वाले भैया से कि धनिया वगैरह है तो धनिया अब उनके पास मिलती ही नहीं है। तो धनिया वगैरह डाल के ना सारी सब्जी का, किसी भी चीज़ का टेस्ट बहुत इन्हांस हो जाता है। मेरे को बहुत अच्छी लगती है धनिया सब्जी वगैरह में और पराठों में भी। तो वहाँ पे डो वगैरह मैं अच्छे से बना बना के रख के आ गई थी। और उसके बाद फिर अभी टाइम था क्योंकि पौने दस बजे के करीब मैंने बोला कि पौने दस बजे के आसपास जो है मैं पराठा भेजूँगी, क्योंकि फिर वो ठंडा हो जाता है और फिर ठंडा हो जाएगा पराठा, फिर वो बचा करके लाएगी। तो मैंने कहा एकदम गर्मा गर्म बना करके भेजूँगी, पाँच मिनट लगते हैं स्कूल जाने में तो दे करके आ जाएंगे। पौने दस बनाऊँगी तो पाँच मिनट लग, जाने में लगेंगे, मतलब पौने दस बजे तक मैं ना टिफ़िन रेडी कर दूँगी। तो उस बीच में अभी टाइम था, मनीष की भी वहाँ मीटिंग चल रही थी और मैंने सोचा कि यहाँ पे मैं अपना छोटा मोटा जो काम है एक्स्ट्रा फैला हुआ वो निपटा देती हूँ। मेरी बेटी की ये गुड्डे फुड्डे और ये <laughs> ये जो नेल पेंट्स और ये उसके टॉयज़ वॉयज़ फैले रहते हैं वो मैंने कहा समेट देती हूँ। और बेड में वो जो मेरी फ्रेंड मैंने बोला था ना कि मेरे फ्रेंड एक ड्रेस लेकर के गई थी, जो मेरी साड़ी वगैरह लेकर के गई थी, तो वो कल रात को शाम का टाइम था, वो रिटर्न करके गई थी। तो वो बाहर रखी हुई थी पॉली, तो मैंने बेड के अंदर डाल दी थी, बेडशीट वगैरह अच्छे से झाड़ वाड़ के सेट वेट करके रख दी थी। और ये मेरा इतना बुरा हाल कर देती है, नेल पेंट्स देखो ड्रेसिंग के ऊपर ऐसे खुली छोड़ रखी है, यूज़ करके ऐसे खुला छोड़ देती है, भूल जाती है कि उनको बंद भी करना होता है। इसकी हैबिट क्या है, वो स्केच कलर्स होते हैं ना जो स्केच वाले, जैसे कभी गिफ्टिंग में आ जाते हैं, कभी कुछ ना कुछ में मिल जाते हैं इसको, तो ये उनकी भी कैप हटा देती है, वो सारे ड्राई हो जाते हैं। और ये देखो इसकी खुरापात, इसने अपनी <laughs> डीआईवाई रिंग बनाई है। इसको रिंग पहनना, मेरे को भी रिंग्स पहनना हाथों में बहुत पसंद है और मेरी बेटी को भी। तो इसने अपनी डीआईवाई रिंग बनाई है, पीछे से जो बैंड वो इलास्टिक होती है, इलास्टिक करी हूँ, रबड़ होती है ना जो हम नॉर्मली बालों वगैरह में लगाते हैं, तो ये रबड़ उठाई और आगे से इसने कुछ फैंसी सा क्लॉथ कट करा हुआ है। कई बार बटन होता है फैंसी वो लगा लेती है, या कोई भी फैंसी चीज़ उसको दिख जाती है ना तो ये वो लगा लेती है। और इसको पेस्ट पता है कैसे करती है, इसके पास कोई ग्लू वगैरह तो है नहीं, तो ये पेस्टिंग, ये जो मेरी नेल पेंट्स है ना, इसका डॉट ऐसे टपकाती है ऊपर और उसको उसमें रबड़ लगा करके उसको सूखने के लिए छोड़ देती है। जब वो सूख जाता है तो वो उसके साथ ना थोड़ी चिपक सी जाती है, तो फिर उसकी जो रिंग है वो रेडी हो जाती है। मतलब उसका दिमाग कितना चल, जब मैंने फ़र्स्ट टाइम देखा था ना इसको इस तरह से जुगाड़ करते हुए, तो मेरे को बहुत मतलब हैरानी हुई थी कि बड़ी हो गई है, उसको चीज़ें समझ आने लगी हैं। मतलब उसका दिमाग जो है ना वो काम करने लगा है कि चीज़ों को कैसे हम जुगाड़ कर सकते हैं, अरेंज कर सकते हैं। मतलब होता है ना, मेरे को बहुत अच्छा सा लगा था कि यार हाँ समझदार हो रही है धीरे धीरे। <laughs> तो उसने आजकल इस तरह की, वैसे उसका ना माइंड जो है वो मैंने जितना भी देखा है क्रिएटिविटी में बहुत लगता है उसको, आर्ट एंड क्राफ्ट बहुत पसंद है, ड्राइंग बहुत पसंद है और चीज़ों को मतलब कुछ अलग ही है उसका <laughs> जो टेस्ट है ना। बट हाँ अच्छा लगता है मेरे को। फिर यहाँ पे मैंने बेटू के लिए टिफ़िन वगैरह पैक कर दिया था और उसके बाद फिर मैंने आज अपने लिए फ्रूट्स वगैरह कट करे थे। और यहाँ पे मनीष भी आ गए थे बेटू को टिफ़िन दे करके, और ये बोल रहे थे कि मैम ने बोला है कि डेली डेली टिफ़िन देने मत आया करो, <laughs> मॉर्निंग में भी बना करके भेजा करो। बट मैं क्या करूँ, मैं मॉर्निंग में बना करके भेजती हूँ तो वो खा कर ही नहीं आती है। और ये रे मेरे आज की फ्रूट्स की थाली, इसमें था मस्क मेलन, वाटरमेलन, पपाया और थोड़ा सा बनाना। सीजनल फ्रूट है अभी वाटरमेलन और मस्क मेलन, तो मेरे को वो पसंद है। और ये जो पपाया है ना, ये बहुत एक्स्ट्रा में मैं रखती हूँ क्योंकि मतलब रखा होता है, लाई होती हूँ तो खा लेती हूँ, बाकी मेरे को पसंद कम आता है ये और एक एप्पल। और उसके बाद फिर यहाँ पे तीन चार बजे का टाइम रहा होगा, इस टाइम मनीष को कुछ ठंडा ठंडा क्लीनिंग वगैरह मैंने निपटा ली थी। उसके बाद फिर यहाँ पे तीन साढ़े तीन बजे का टाइम रहा होगा या चार बजे का, तीन से चार बजे का टाइम था। मनीष को ना मतलब क्रेविंग सी हो रही थी कुछ ठंडा ठंडा खाने की। वैसे तो उनका थोड़ी देर में टी टाइम होने वाला था, वो टी बोलते मेरे को बनाने के लिए, उससे अच्छा मैंने कहा आपको ठंडा ठंडा मैं शेक बना करके देती हूँ। और बनानास भी ना काफ़ी सारे हो गए थे, काफ़ी सारे पड़े हुए थे। मैंने कहा वो आजकल ना बनाना बहुत जल्दी थोड़े से सॉफ्ट हो जाते हैं, तो बहुत सारे रखे हुए थे। मैंने कहा कि आपको शेक बना कर देती हूँ ठंडा ठंडा। आजकल इतनी एकदम से गर्मी होने लगी है कि बिल्कुल बर्दाश्त करना मुश्किल हो गया है। अभी तो फ़ैन वैन काम करना ही बंद हो गया है। तो गर्मी बहुत ज़्यादा एकदम से बढ़ गई है, बाहर तो एकदम निकल ही नहीं सकते, इतनी तेज़ लू चलती है ना दोपहर के टाइम की पूछो मत। और उसके बाद यहाँ पे मैंने शेक बनाया, पहले ऐसे हुआ कि दूध डाला तो मेरे को लगा बनाना कम हो गया, फिर उसमें और बनाना डाला तो फिर मेरे को लगा दूध कम हो गया। तो करते करते ना इतना सारा बन गया ये। और उसके बाद फिर मैंने इसके अंदर मीठा वगैरह डाला था और सिर्फ बनाना और मिल्क को अच्छे से ब्लेंड करा था। हम जितनी अच्छी ब्लेंडिंग करते हैं ना शेक्स की, मतलब उसको अच्छे से ब्लेंड करो, मतलब मिक्सी में अच्छे से घुमा दो तो वो उसका टेस्ट ना और भी अच्छा आता है। अगर उसको अच्छे से घुमाओ नहीं ना तो फिर उतना ज़्यादा अच्छा लगता नहीं है, फिर वो मुंह में कुछ ना कुछ बाइट्स आते रहते हैं। तो अच्छे से मैंने उसको ब्लेंड करा था, मतलब एक दो मिनट तीन मिनट तक अच्छे से ब्लेंड करा था। और उसके बाद ये हर्शी का सिरप पड़ा हुआ था, चॉकलेट सिरप, तो मैं डेकोर कर रही थी, कांच का ग्लास था ना, अच्छा लगता है, मतलब मेरे को ठंडी ठंडी आइसक्रीम वाली चीज़ें बहुत पसंद हैं। और चीज़ों को डेकोर करके खाने से ना मतलब उनकी टेस्ट ना बढ़ सा जाता है। कहते हैं ना कि हमारे मुंह से, पेट से पहले हमारी आँखें चीज़ों को, मतलब कुछ ऐसा डायलॉग बोला जाता है, तो वही चीज़ मेरे को ना देखने में खाना अगर बहुत अट्रैक्टिव है ना तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। और यहाँ मैं हर्ट बनाने लगी थी मनीष के लिए और ये बन गया था सर्कल, क्योंकि एक हाथ से मेरा फ़ोन था, मतलब मैं रिकॉर्ड कर रही थी और दूसरी साइड से बना रही थी, वो हर्ट की जगह वो सर्कल बन गया। <laughs> और फिर यहाँ पे बेटू सो रही थी, दोपहर का टाइम था क्योंकि स्कूल से आती है ना तो थक जाती है, सुबह जल्दी उठी हुई होती है। तो यहाँ पे सो रही थी और मैं यहाँ पे शेक बना करके लाई थी। मैंने मनीष के लिए वही वाला ग्लास बना करके लाई थी क्योंकि मेरे को लगा कि मैं वो वाला ग्लास अपने लिए बना करके लाई थी और ये स्टील वाला जो था ना ये मैं मनीष के लिए लाई थी, बट वो डेकोर करा हुआ था ना तो उन्होंने वो ले लिया था और मेरे को ये वाला दे दिया था। और उसके बाद फिर उनको बहुत अच्छा लग रहा था तो थोड़ा और दिया मैंने, थोड़ा और करते करते सारा ही जो था वो हम दोनों ने ही पी लिया था। मतलब मैंने एक ग्लास ये पिया था और बहुत थोड़ा सा जो नीचे का बच जाता है ना वो मैंने लिया था, बाकी सारा <laughs> मनीष ने पी लिया था, बेटू के लिए बचा ही नहीं था। और उसके बाद जब banana shake बना रही थी तो मैंने छोटा सा पीस, मतलब इतना सा ही एक इंच का या एक डेढ़ इंच जितना भी ये बनाना था, इतना सा पीस मैंने निकाल लिया था ताकि मैं इसका बनाना का मास्क बना सकूँ और अच्छे से अपने <laughs> फेस को भी चमका सकूँ। तो इसके अंदर मैंने थोड़ी सी हनी की ड्रॉप्स डाली थी और हनी मैं लेकर के आई, यार मैं बॉटल अभी लेकर के आई थी और सारा मनीष ना पी गए। उनको जब मीठा खाने की क्रेविंग होती है ना तो घर में चीनी हो, रूह अफ़ज़ा की बॉटल पड़ी हो, शहद पड़ा हो, सब पी जाते हैं, मीठा उनको इतना ज़्यादा पसंद है। तो बॉटल में जितना भी फिंगर निक, से निकाल करके जितना भी हो पाया उतना मैंने इसमें डाला, बहुत ज़्यादा था ही नहीं, चार पांच ड्रॉप्स मुश्किल से निकल रही थी, तो वही मैंने इसके अंदर डाल दी थी। और यहाँ पे देखो इनकी मस्ती जा रही है, एकदम ठंडा ठंडा banana shake पी करके ना एकदम मस्त <laughs> वो हो गए हैं, बाहर आ गए थे उठ करके।
और उसके बाद फिर यहाँ पे मेरे को परेशान करने का सिलसिला इनका जारी था। मतलब कभी कभी ना इतना इरिटेट कर देते हैं और मेरे को कितनी चोट लग गई पैर में। मेरे को जैसे थोड़ा सा नेल ना, मैं मेरे जैसे पैर के थोड़े से बड़े हैं तो वो एकदम से उसमें लगे, क्या बोलते हैं, टेबल पे लगा और मेरे को ना बहुत तेज़, फिर अगर उसमें नेल में लगती है ना चोट तो बहुत देर तक ना दर्द करती है। तो मेरा पैर लगा, फिर मेरे को वहाँ दर्द होने लगी। फिर उसके बाद ये मेरे को और परेशान कर रहे हैं कि मैं उठा करके गोल गोल घुमाता हूँ। तो मैंने कहा खुद घूम लो, <laughs> मेरे, मेरे को क्यों घुमा रहे हो। तो यहाँ पे ना ये उस वजह से परेशान कर रहे थे और मेरे को ना बहुत पेन होता है, ये मेरा ऐसे उल्टा पुल्टा हाथ वाथ खींचते हैं ना तो मेरे को बहुत तेज़ दे देखो गोल गोल घुमाया, मुझे इतनी तेज़ चक्कर आ गया कि मैं बेहोश होकर बैठ गई। और मेरे को गुस्सा भी बहुत आ रहा था कि यार क्यों इतना परेशान कर रहे हो। कभी कभार ये सब मस्ती मजाक अच्छा लगता है, लेकिन कभी कभार मूड नहीं है। एक तो गर्मी ने इतना दुखी कर रखा है, कोई काम करने का मन नहीं करता, ऊपर से आप इसको परेशान कर देते हो। विंटर्स होती है ना तो थोड़ा अच्छा हम इंजॉय करते हैं सारी चीज़ें, और ये गर्मी आती है ना मेरा तो दिमाग ही एकदम गर्म हो जाता है कि बिल्कुल गर्मी गर्मी सी लगती है कि थोड़ा <laughs> मतलब परेशान मत करो। और उसके बाद फिर ये जो बनाना था मैंने इसको अच्छे से थोड़ा सा रेस्ट लिया, मैंने कैमरा मैंने बंद कर दिया था। उसके बाद फिर क्या इसको बनाना को मैंने अच्छे से मतलब अच्छे से उसको मैं क्या बोलते हैं क्रश करा, क्या बोलेंगे इसको, आ, मतलब आप समझ गए होंगे कि मैंने इसको दबा करके अच्छे से पेस्ट टाइप बनाने की कोशिश करी, अच्छे से मिक्स कर लिया था हनी के साथ। और उसके बाद अच्छे से फेस पे मैंने <laughs> घिसाई विसाई करी। मैंने कहा अच्छे से फेस को, मतलब काफ़ी होता है ना हम घर की चीज़ें यूज़ करते हैं तो हमारा इंटरनल भी के साथ साथ हमें एक्सटर्नल भी बहुत अच्छे से अपनी स्किन की केयर करनी चाहिए। तो banana shake बनाते बनाते पता नहीं ऐसी मेरे मन में आया। एक्चुअली कुछ दिन पहले ना अभी मैं अपनी फ्रेंड से बात कर रही थी <laughs> तो वो भी बोल रही थी कि आज ना मैं बनाना पैक लगाने वाली हूँ फेस पे। तो फिर मेरे सबको भी याद आया, जैसे होता है ना हम फ्रेंड्स वगैरह आपस में बात करते हैं तो उसने लगाया ना, फिर मैं भी बनाना कट कर रही थी मॉर्निंग में, तो उस टाइम तो मैंने कहा सुबह सुबह तो नहीं लगाने का, तो फिर अभी banana shake बनाने लगी तो तब मैंने उसमें से थोड़ा सा पीस निकाल लिया था कि मैं भी लगाती हूँ फेस पे। उसके बाद मैंने अच्छे से लगाया और यहाँ मनीष फ़ोन में कुछ कॉमेडी देख रहे थे, उसको देख करके मुझे भी हंसी आ गई थी। और अच्छे से मैंने फेस पे मसाज वचा मसाज वगैरह करी और उसके बाद जो था इतना सा पीस मैंने लिया था सिर्फ बनाना का, उसमें भी हम दो जनों का हो गया था और उसके बाद भी थोड़ा सा बच गया था। तो मतलब इससे भी हाफ़ अगर आप अकेले के लिए बना रहे हो ना तो इससे भी अगर हाफ़ बनाओगे ना तो भी मतलब इनफ रहेगा। तो उसके बाद जो बचा हुआ था वो मैंने मनीष को लगा दिया था और इनको तो मैंने बहुत जानबूझ करके ना इनकी <laughs> जो बियर्ड है उसके अंदर चिपका दिया था। जो बनाना होता है ना वो सूखने के बाद बहुत ही मतलब हार्ड सा हो जाता है, अगर बालों में चिपक जाए ना तो फिर तो बाल लेके ही निकलेगा। <laughs> तो अच्छे से मैंने इनकी बियर्ड वगैरह में ये देखो यहाँ पे अच्छे से लगा दिया था क्योंकि ये मेरे को बहुत परेशान कर रहे थे। और उसके बाद फिर आ गया इनका फ़ोन, जो मतलब खुद का काम होता है तो एकदम सीरियस मोड में आ जाते हैं। देखो मैं वो बियर्ड ना खींच रही थी कि ये देखो रस्सियाँ बननी स्टार्ट हो चुकी हैं। तो जब खुद का काम होता है तो सीरियस हो जाते हैं, जो जब मैं कुछ काम कर रही हूँ तो मेरे को परेशान करने के लिए, मेरा टाइम वेस्ट करने के लिए आ जाते हैं, मेरे को इरिटेट करने के लिए आ जाते हैं। तो मैंने भी बहुत परेशान करा उनको वहाँ पे।
और उसके बाद फिर मैंने पंद्रह बीस मिनट के बाद अपना फेस अच्छे से वॉश वगैरह करके आई थी और साइड्स में ना थोड़ा सा हेयर्स में बहुत ज़्यादा चिपक गया था अच्छे से वॉश करने के बाद भी ना छोटे छोटे उसके जो लम्स टाइप होती हैं चीज़ें वो मेरे साइड्स में बालों में चिपक गई थी, वो निकल ही नहीं रही थी, वही हटा रही थी मैं। उसके बाद मैंने मस्त से एकदम <laughs> जो टोनर होता है वो स्प्रे करा फेस पे और लिप बाम वगैरह तो मैं लगाती हूँ। एक काजल एवरीडे मैं लगा करके रखती हूँ, काजल की मैं बहुत बड़ी फ़ैन हूँ तो काजल मैं ऑलवेज़ लगाती हूँ। तो मैंने सिर्फ यही लगाया था, थोड़ा सा काजल लगाया और लिप्स को मॉइस्चराइज़ कर लिया था और साथ में सिर्फ मैंने फेस के ऊपर टोनर अप्लाई करा था और कुछ भी अप्लाई नहीं करा था क्योंकि अभी मैं मतलब मास्क होता है वो एक तरह का मॉइस्चराइजिंग का ही काम करता है, तो फिर मैंने मॉइस्चराइज़र भी यूज़ नहीं करा था। और उसके बाद देखो पीछे मेरी बेटी भी हिलना स्टार्ट हो गई है, शाम हो गई है ना तो उसका भी उठने का टाइम हो गया है। और उसके बाद यहाँ पे मैं उसको पढ़ाने वढ़ाने के लिए आ गई थी। बेटू के लिए मैंने दोबारा से शेक बनाया था। और बस आज का vlog मैं यहीं पे एंड करती हूँ। I hope आपको ये vlog अच्छा लगा होगा।